Hello friend, welcome to friends@preparation। इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं Kendriya Vidyalaya का Class 6 का इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट, कि आपका एनुअल एग्जाम का क्वेश्चन पेपर किस टाइप का होगा, कैसे इस क्वेश्चन पेपर को फ्रेम किया जाता है, इसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। ये जो क्वेश्चन पेपर है आपका वो 60 मार्क्स का होने वाला है और इसमें आंसर राइटिंग के लिए आपको 2 आवर 30 मिनट्स दिए जाएंगे। और इसमें जो क्वेश्चन पेपर का जो फॉर्मेट में सेक्शंस में इसे डिवाइड किया जाता है कि जैसे आपका ये इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर है तो इसे सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, इन 3 सेक्शन में आपके पूरे क्वेश्चन पेपर को डिवाइड किया गया है। फर्स्ट सेक्शन की बात करें सेक्शन ए, तो ये एक रीडिंग का पोर्शन है जिसके अंदर आपको पैसेज दिए जाएंगे और ये जो पैसेज होंगे अनसीन पैसेज होंगे। अनसीन पैसेज का मतलब ये होता है कि जो कि आपकी टेक्स्ट बुक से नहीं होंगे बल्कि टेक्स्ट बुक से बाहर आपको रीडिंग के लिए एक पैसेज दिए जाएंगे। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 और 2 इन दोनों के अंदर आपको पैसेज देखने को मिलेंगे। जो क्वेश्चन नंबर 1 होगा पहले हम उसकी बात कर लेते हैं। इसके अंदर आपको 1 मार्क्स वाले 8 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से आपका जो क्वेश्चन नंबर 1 होगा इसमें 8 पार्ट्स होंगे और सबको मिलाकर के यहाँ 8 मार्क्स का पूरा कंप्लीट पोर्शन हो जाएगा। यानी आपको पहले पैसेज पढ़ना होगा और उसके बेसिस पे जो 8 स्मॉल क्वेश्चंस होंगे 1 मार्क्स वाले उनके आंसर आपको लिखने होंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो पैसेज होगा आपका क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर, यहाँ पे आपके पास जो क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे वो 7 हो जाएंगे और हर एक क्वेश्चन के 1 मार्क्स होंगे। यानी कि फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है उसकी वेटेज 8 मार्क्स की है और जो सेकंड क्वेश्चन है उसकी वेटेज 7 मार्क्स की है। ठीक है, हर एक क्वेश्चन 1 1 मार्क्स के है। तो इस तरह से फर्स्ट वाला जो पैसेज होगा वो 8 मार्क्स का हो जाएगा और सेकंड वाला जो क्वेश्चन होगा जो पैसेज बेस्ड होगा वो 7 मार्क्स का। तो इस तरह से 15 मार्क्स का पूरा पोर्शन ये सेक्शन ए के अंदर आने वाला है, जो कि रीडिंग पोर्शन आप इसमें बोल सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपका सेक्शन बी। सेक्शन बी के अंदर आपका राइटिंग स्किल और grammar बेस्ड आपके लिए क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसमें क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 5 और इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 6 टू 9, यानी कि आप ये कह सकते हो कि क्वेश्चन नंबर 3 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 9 तक जो होगा ये आपका कवर होगा सेक्शन बी के अंदर। बेसिकली इसके अंदर राइटिंग पोर्शन आपका चेक किया जाएगा कि आपकी राइटिंग स्किल कैसी है और साथ ही साथ आपका जो grammar की आपकी कितनी पकड़ है, ये सारी इन सबको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम किया जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। तो क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर आपको एक नोटिस लिखने के लिए क्वेश्चन आएगा और ये जो क्वेश्चन होगा 4 मार्क्स को होगा। जैसे स्कूल के अंदर कई बार हमें कुछ चीज़ें मिल जाती है, ठीक है, और जब हमें वो चीज़ें मिल जाती है तो हम दूसरों को इन्फॉर्म करते हैं कि हमें ये चीज़ें मिली। जैसे किसी का ज्योमेट्री बॉक्स मिल जाता है, किसी का टिफिन बॉक्स मिलता है या किसी का वाटर बॉटल वगैरह मिल जाता है। तो इसके लिए हम नोटिस कैसे लिख सकते हैं, ये इसके बेस्ड क्वेश्चन आएगा। और कई बार क्या हो जाता है कि हमारा खुद का ही कुछ सामान खो जाता है, तो उसके लिए आप नोटिस कैसे लिख सकते हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए ये क्वेश्चन फ्रेम आपके लिए किया जाएगा कि कोई भी चीज़ लॉस्ट हो जाती है या कोई चीज़ हमें मिल जाती है, फाउंड होती है, तो उसके लिए नोटिस कैसे लिखा जाता है, इस बेसिस पे आपका ये क्वेश्चन होने वाला है, जो कि फोर मार्क्स का ये क्वेश्चन होगा। उसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर है और क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर एक एक लेटर राइटिंग का क्वेश्चन होगा और ये जो लेटर होगा वो इनफॉर्मल लेटर होगा। इनफॉर्मल लेटर का मतलब ये होता है जब भी हम एक लेटर अपने फ्रेंड्स को या फिर अपने रिलेटिव को या फिर किसी फैमिली मेम्बर को जब हम लिखते हैं, यानी कि इसके अंदर कोई प्रॉपर हम लोग फॉर्मेट फॉलो नहीं करते, बल्कि एक जिसको भी हम लेटर लिख रहे हैं उसको उसका नाम लिखते हैं और जो भी बात हमें कहनी होती है हम लोग अपनी बात कहते हैं और एंड में अपना नाम लिख करके लेटर कंप्लीट कर लेते हैं। तो एक इनफॉर्मल लेटर का एक क्वेश्चन आपके लिए क्वेश्चन नंबर फोर होगा और ये जो क्वेश्चन होगा ये आपका फोर मार्क्स का होने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री भी आपका फोर मार्क्स का था और ये क्वेश्चन नंबर फोर भी आपका फोर मार्क्स का हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर फाइव ये आपका शॉर्ट कंपोजिशन बेस्ड क्वेश्चन होने वाला है, जिसके अंदर कुछ क्लू वर्ड आपको दे दिए जाएंगे और उसको बेसिस पर आपको एक स्टोरी राइटिंग आपको करनी होगी। और ये जो क्वेश्चन है ये फाइव मार्क्स का ये क्वेश्चन होने वाला है, जिसके अंदर आपको क्लू वर्ड की हेल्प से एक स्टोरी नरेट करनी होगी, एक स्टोरी लिखनी होगी और ये एक शॉर्ट स्टोरी आप कह सकते हो, जो कि आपका ये पूरा क्वेश्चन जो है आपका फाइव मार्क्स का कवर होगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवन, एट और नाइन, यानी कि यहाँ पे फोर ऐसे क्वेश्चंस होंगे और जिसके अंदर आपके जो क्वेश्चन फ्रेम किए जाएंगे वो grammar बेस्ड आपका ये क्वेश्चन फ्रेम किया जाएगा, जिसके अंदर नाउन नाउन को ध्यान में रखते हुए, एडजेक्टिव को ध्यान में रखते हुए, वर्ब को ध्यान में रखते हुए, प्रीपोजिशन को ध्यान में रखते हुए और इसके अलावा कुछ फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्मेट में होंगे। कई बार आपको स्पेलिंग वगैरह चेक करने के लिए भी क्वेश्चन दे दिए जाएंगे। तो टोटल यहाँ पे आपको सेवन क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और हर एक क्वेश्चन के वन मार्क्स के हर एक क्वेश्चन होने वाला है। तो इस तरह से आप ये कह सकते हो क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेकर के क्वेश्चन नंबर नाइन जो है ये इसकी जो वेटेज आपकी यहाँ सेवन मार्क्स की होने वाली है। कई बार आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा कि कुछ क्वेश्चन ऐसा होंगे जिसके टू पार्ट या थ्री पार्ट हो सकते हैं, जिसके अंदर हर एक पार्ट के वन वन मार्क्स भी हो, हो सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से जो आपका ये सेकंड सेक्शन है, सेक्शन बी, सेक्शन बी आपका ये ट्वेंटी मार्क्स का कवर होने वाला है। देखिए सेक्शन ए ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, फिफ्टीन मार्क्स का था और सेक्शन बी आपका ये ट्वेंटी मार्क्स का हो गया। अगर इनको टोटल करेंगे तो आप अभी तक आपके थर्टी फाइव मार्क्स का जो पोर्शन है ये मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। इसके बाद नेक्स्ट है आपका सेक्शन सी और जो सेक्शन सी है इसकी वेटेज ट्वेंटी फाइव मार्क्स की होने वाली है। अब एक एक करके समझ लेते हैं कि जो सेक्शन सी है, जो आपकी एनसीईआरटी बुक है, लिटरेचर वाली बुक है और प्रोज पोएट्री वाली, उसको ध्यान में रखते हुए ये सेक्शन है। और यहाँ पे आपकी एनसीईआरटी बुक के अंदर जो भी आपने स्टोरी या पोएम पढ़ा है उसको ध्यान में रखते हुए आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की, तो क्वेश्चन नंबर टेन जो होगा वो पोएम के बेस पर आपके लिए क्वेश्चन पूछा जाएगा। जो भी पोएम वगैरह आपने पढ़ा होगा उसको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन फ्रेम किया जाएगा। यहाँ पे वन मार्क्स वाले थ्री क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर इलेवन और इलेवन क्वेश्चन के अंदर जो भी स्टोरी वगैरह आपने जो पढ़ी है, ठीक है, तो उसको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन फ्रेम किया जाएगा। वन वन मार्क्स वाले थ्री क्वेश्चंस आपके होने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप ये कह सकते हो कि क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है ये भी आपका थ्री मार्क्स का है और क्वेश्चन नंबर टेन जो है ये भी आपका थ्री मार्क्स का पोर्शन कवर होगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व होगा, ठीक है, ये जो क्वेश्चन होगा थोड़ा लेंदी होगा, यानी कि ये टू मार्क्स का क्वेश्चन होने वाला है और नंबर ऑफ क्वेश्चन आप कह सकते हो फोर पार्ट्स इसके हो सकते हैं, जिस तरह से आप ये कह सकते हो कि इसका एट मार्क्स का ये पूरा कंप्लीट पोर्शन होने वाला है। इसी तरह नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन क्वेश्चन में क्या होगा कि टू मार्क्स वाले टू क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और इस तरह से आप कह सकते हो कि ये जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन पूरा अगर मैं इसकी पूरे की वेटेज करूं तो फोर मार्क्स का आपका ये कंप्लीट पोर्शन होने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट होगा आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और जो फोर्टीन क्वेश्चन है ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन कह सकते हो, जिसके अंदर लॉन्ग आंसर आपको लिखने होंगे, ठीक है। और क्योंकि ये क्वेश्चन फोर मार्क्स का है तो आपसे ये उम्मीद की जा रही है कि ज़्यादा सेंटेंस में ज़्यादा अच्छे से आप क्रिएटिव आंसर लिखोगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिल पाएंगे। और उसके बाद लास्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन होगा और जो फिफ्टीन क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आपके पास यहाँ जो होंगे यहाँ पे, यहाँ पे वन क्वेश्चन होगा, ठीक है, वन क्वेश्चन होगा और ये जो क्वेश्चन के मार्क्स होंगे आपके ये थ्री मार्क्स के हो जाएंगे। तो इस तरह से आप कह सकते हो कि पूरा जो सेक्शन सी है अगर इन सबका टोटल करोगे तो आपके पास ट्वेंटी फाइव आएगा। इससे पहले जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि सेक्शन ए जो है आपका ये फिफ्टीन मार्क्स का पोर्शन है, सेक्शन बी आपका ट्वेंटी मार्क्स का पोर्शन है और सेक्शन सी जो है ये आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का कंप्लीट पोर्शन होने वाला है। इन सबको कंबाइन करोगे तो सिक्सटी मार्क्स का आपका ये रिटन एग्जाम यानी कि ये जो एनुअल एग्जाम होने वाला है। आई होप आपको ये सारी चीजें अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है, कुछ पूछना है तो आप लोग मुझे Instagram पे फॉलो करके मैसेज पर अपने डाउट्स मुझसे पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए ताकि ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर ला सकूं। और channel friends at the rate preparation को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching, bye bye.